जय हिंद। दोस्तों, आप सभी के लिए newspaper editorial का शुरुआत मैंने किया है। दोस्तों, कोई भी चीज़ सीखना बहुत मुश्किल होता है। कई बार मन करता है कि चलो ये चीज़ को छोड़ देते हैं क्योंकि बहुत मुश्किल है, बहुत चुनौतियां हैं इसमें, बहुत ज़्यादा दिमाग लग रहा है। लेकिन दोस्तों, यकीन मानिए, एक बार जब कोई चीज़ आप सीख लेते हैं तो ज़िंदगी भर के लिए आपको वो बहुत सुख देता है। कहते हैं ना कि learning is a bitter root but it bears very sweet fruit. सीखना बिल्कुल बीटर है, आसान नहीं है। इसकी शुरुआत जो होती है उसमें बहुत ही कठिनाइयाँ होती है, लेकिन आगे चल के आपके लिए ये वरदान होता है। गिव अप ना करके हर चीज़ को, जो शुरुआती दौर में सीखने की जो चुनौतियाँ होती है वो हर चीज़ में होती है और उसे हमें करना है, पार पाना है मेहनत से और लगन से। दोस्तों, जितना भी मैं न्यूज़पेपर का हेडलाइन, editorial वगैरह पढ़ाऊँगा, उसमें हर वीडियो में जो मैं वोकेबलरी आपके लिए सिलेक्ट करता हूँ वो सारे वोकेबलरी यहाँ पे आपको मैं दे दूंगा ताकि आप आराम से उसका रिवीजन करें। जैसे पहला दिन जो मैंने न्यूज़पेपर में पढ़ाया था वो दस वर्ड जो दिया है वो आपके सामने है। इसी तरह से दूसरा दिन जो आपको पढ़ाया था वो भी है। तो इस तरह से एक स्टूडेंट ने लिखा था कि सर काश वो सारे वर्ड्स एक जगह मिल जाते जो आप रोज़ पढ़ाते हैं तो अच्छा होता। मुझे अच्छा लगा उनका आइडिया, इसीलिए मैं कहता हूँ आप कमेंट करते रहें ताकि आपके जो अच्छे अच्छे सुझाव हैं उस पर मैं काम करूँ और एजुकेशन को इनोवेशन के साथ आपके सामने प्रस्तुत करूं ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो। और दोस्तों, पढ़ने का भी तो यही उद्देश्य होता है ना कि हम अच्छा लिखें और अच्छा पढ़ें। कुछ चीज़ हम जो ग्रामर में रटते हैं या वो वोकैब्स याद करते हैं वो आप बिल्कुल भूल जाते हैं कुछ दिनों के बाद। तो अच्छा है उसको हम हमेशा रिकैप करते रहें, रिकैपिचुलेशन होता रहे। और इसके लिए अच्छी आदत ये है कि आप रोज़ न्यूज़पेपर पढ़ने की आदत डालिए, क्योंकि आपको लगता है कि ssc का या bank po का या IELTS का या TOEFL का या upsc या पीसीएस, सीएपीएफ या cds किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं तो जितना भी आप कोशिश करते हैं अंग्रेजी को बेहतर करने के लिए, उसमें आपकी आदतें बहुत ज़्यादा इसमें कंट्रीब्यूट करती है। किस तरह की आपकी आदतें हैं। अगर आपने रोज़ न्यूज़पेपर, इंग्लिश के न्यूज़पेपर पढ़ने का आदत बनाया तो आपका ग्रामर जो आप पढ़ते हैं वो एक्सपेरिमेंट हो जाएगा वहाँ पे।
कि आप जो पढ़ रहे हैं उसका यूज है कि नहीं। जो वोकेबलरी आपने पढ़ा है छः महीना या सात महीना या साल भर पहले, दो साल पहले, वो सब आप भूलते जाएंगे अगर आप रेगुलर वे में न्यूज़पेपर नहीं पढ़ते हैं तो। तो इसलिए मैंने क्या किया है कि जितने भी वोकेबलरी आपको कराता हूँ वो सब मैं रोज़ इसमें वर्ड्स जुड़ते जाएंगे। जैसे अभी तक मैंने पढ़ाया है तो 80 वर्ड्स को आपको मैंने डिस्कस किया है जो मैंने यहाँ पे रखा है। अगला एडिशन में 10-20 और वर्ड जुड़ेंगे तो उसको भी एडिशन इसमें होता रहेगा, ताकि आप आसानी से आप रिकैप करते रहें। और बहुत ही इनोवेटिव तरीके से मैं कोशिश करूंगा कि आपको एक महीना के अंदर में न्यूज़पेपर पढ़ना सिखा दूं। 24 घंटे मेरे दिमाग में ही रहता है कि किस तरह से चीज़ों को प्रेजेंट किया जाए कि बच्चों को फ़ायदा भी ज़्यादा हो और उन्हें जो शुरुआती जो मुश्किलों का जो सामना करना पड़ता है सही गाइडलाइन के अभाव में, वो उनको ना हो, इसलिए मैं हमेशा कोशिश करता हूँ। तो आज मैं newspaper editorial को रखा हूँ, पूरा का पूरा जो 28 सेंटेंस इसमें रखा गया है वो पूरा 28 सेंटेंस को मैंने 28 हिस्सों में बांट के और आपके सामने रख रहा हूँ और हिंदी के साथ मैं आपको सब कुछ समझा रहा हूँ ताकि आप ईज महसूस करें। आप कभी भी ये ना सोचें कि इसको सीखा कैसे जाए, ये हमेशा पहेली बना रहे। तो इसके लिए मैं इसको आसान करने के लिए मैंने यहाँ रखा है। तो ये editorial जो है उसमें जो लॉन्ग ओवरड्यू टाइटल है, यहाँ से हम शुरुआत करते हैं। तो लॉन्ग ओवरड्यू, लॉन्ग का तो आपको सब कुछ पता है, ओवरड्यू का मतलब क्या होता है? ओवरड्यू का मतलब होता है बाकी। जैसे ड्यू का मतलब बाकी होता है ना, ओवरड्यू मतलब बहुत ज़्यादा अतीत से ही, बहुत पहले से बहुत सारी चीज़ें जो उधार है, बाकी है, माने बीती मियाद का, बीते दिनों का, तो यही टाइटल है। तो अब ये टाइटल से पता चल रहा है कि क्या बाकी है। अब यहाँ समझ में यही आ रहा है कि क्या बाकी है, तो उसको समझने के लिए हमें आगे सब टाइटल को देखना होगा। तो ओवरड्यू समझ गए, यानी बहुत दिनों से क्या बाकी है। दोस्तों, इसके पहले class को आगे बढ़ाएं, मैं बता दूं कि Shyam Sharma Classes आपको online class, pen drive course, Google drive course, books, ये सारे कॉम्पिटिशन्स के लिए ssc bank po के लिए प्रोवाइड करता है। बहुत ईमानदारी, कमिटमेंट और मेहनत से बनाया हुआ ये सारा कोर्स आपके लिए इम्पोर्टेंट है। आप Shyam Sharma Classes के ऐप को प्ले स्टोर से जाके डाउनलोड करें और सिर्फ complete English course जो रिकॉर्डेड वीडियोज़ है वो परचेज करें और बाकी जो तमाम उपलब्ध जो वीडियोज़ हैं, कोर्सेज हैं ऐप पे, वो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट दी जाती है। आप nine five nine nine six one four seven nine one पे कॉल करके भी सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं।
इसमें देखिए दोस्तों, मैंने अंडरलाइन पहले ही कर दिया है कि ओबीसी रिजर्वेशन, ओबीसी जो रिजर्वेशन है, अदर बैकवर्ड क्लास का रिजर्वेशन, तो हमें जब सेंटेंस को पढ़ना है तो चंक में पढ़ना है। जैसे ये हमारा एक चंक हो गया, धीरे धीरे पढ़ते पढ़ते आप छोटे छोटे चंक में तोड़ना आप सीख जाएंगे। ओबीसी रिजर्वेशन ये नाउन फ्रेज है, किस चीज़ में? In all India quota medical seats, जो मेडिकल सीट्स नीट के जरिए, नीट के जरिए जो मेडिकल का एंट्रेंस टेस्ट होता है, इसको कहते हैं national eligibility cum entrance test. इसके जरिए अंडर ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट एग्ज़ाम होते हैं, एमबीबीएस से लेके एमडी, एमएस, बीडीएस, एमडीएस सभी का। तो उसमें ओबीसी का रिजर्वेशन मिलना चाहिए था, जो नहीं मिला था, सेंटर ने नहीं दिया था। एससी को दिया था, एसटी को दिया था, लेकिन ओबीसी को रिजर्वेशन नहीं मिला था नीट में, ऑल इंडिया कोटा जिसको कहते हैं। ये सब टाइटल है। अब यहाँ से मैंने एक चंक तोड़ा कि put an end. Put an end का मतलब होता है समाप्त करना, किसी चीज़ को डू अवे विद कहते हैं ना, डू अवे विद, समाप्त करना। डू अवे विद का मतलब होता है I am done away away with this work, या I have put an end to this work. तो याद रखिएगा डू अवे के साथ विद लगता है और पुट एन एंड के साथ हमेशा प्रीपोजिशन टू लगता है। क्या समाप्त किया है? ये जो भेदभावपूर्ण जो नीति है कि एससी को रिजर्वेशन मिला, एसटी को नहीं मिला और अदर बैकवर्ड क्लास को, एससी एसटी को मिला और अदर बैकवर्ड क्लास को नहीं मिला, ये जो भेदभावपूर्ण जो नीति है उसका समापन हो गया है ऑल इंडिया कोटा में मेडिकल सीट के लिए। ऑल इंडिया लेवल पे जो मेडिकल्स के लिए entrance exams होता है डॉक्टर के लिए या अलग-अलग जितने भी मेडिकल से रिलेटेड कोर्सेज हैं, तो उसको नीट के जरिए ही होता है। तो इसमें हमने एक वर्ड उठाया है पुट एंड इन, इसका मतलब आप समझ गए समाप्त करना। देखिए छोटे-छोटे चंक में पढ़ने से क्या होगा कि आपका जो समझने की जो क्षमता है ना, वो अभी शुरुआत में कम होता है, तो आप छोटे टुकड़ों में वाक्यों करिए, छोटा टुकड़ा करना आ जाएगा छोटा-छोटा फ्रेज में। जैसे रिजर्वेशन फॉर स्टूडेंट्स, स्टूडेंट्स के लिए आरक्षण दिमाग में आ गया। जो बैकवर्ड क्लासेस से रिजर्वेशन मिलना था सीटों में, कौन से सीटों में, तो यहाँ से एडजेक्टिव फ्रेज बन रहा है जो स्टेट्स ने दिया था, सुपुर्द किया था, सरेंडर टू मतलब सुपुर्द किया था, ऑल इंडिया कोटा, यानी हर स्टेट से 15-15% जितने भी कॉलेजेज हैं उसमें से सेंटर को दिया कि आप इसमें रिक्रूट करिए हर एक लोगों को।
तो मेडिकल कॉलेजेज जो राज्य सरकार चलाती है, उसमें राज्य सरकार ने कुछ सीट सेंटर को दिया था कि बैकवर्ड क्लास को भी इसमें देना है, लेकिन सेंटर ने नहीं दिया था और ये बहुत दिनों से ओवर ड्यू था, यानी बहुत लंबे समय से मतलब दिया ही नहीं गया है। जब से इसका कॉन्स्टिट्यूट किया गया है नीट इसको ऑल इंडिया कोटा को, तब से दिया ही नहीं गया है। तो इसमें हमने जो वर्ड उठाया है दोस्तों, सरेंडर टू, जिसका मतलब होता है सुपुर्द करना। इसमें लिखा है दोस्तों कि सेंटर का जो निर्णय है, क्या निर्णय किया है कि एक्सटेंड करेंगे, 27% रिजर्वेशन मिलेगा अदर बैकवर्ड क्लासेस को, जो अब तक नहीं मिलता था, वो सारे सीट्स जो ऑल इंडिया कोटा के अंदर अंतर्गत आता है। तो ये जो डिसीजन है विलंबित है, बिलेटेड का मतलब विलंबित, बिलेटेड विलंबित है, देर से हुआ है, लेकिन स्वागत योग्य स्टेप लिया गया है। जैसा कि आपको पता ही है कि ओबीसी कैंडिडेट्स जो है उनको कई एक सालों से ये लाभ नहीं मिला है, डिनायल किया गया। तो बिलेटेड यहाँ पे उठाया गया है, इसका हिंदी नीचे लिखा हुआ है, देखें। इसमें देखिए अंडरलाइंड पार्ट जो है उसको देखिए, इन कॉनकॉर्ड विद, इसी फ्रेज को मैंने यहाँ पे रखा है। इन कॉनकॉर्ड विद का मतलब होता है के अनुरूप। तो इन कॉनकॉर्ड विद यानी कि जैसा इच्छा है सरकार का, किन्नेस मतलब इच्छा, गहरी इच्छा, कि वो संतुलन बनाना चाहता है, ओबीसी के हितों का भी ध्यान रखा जा रहा है और इसका मैच कराना चाह रहा है, संतुलन बनाना चाह रहा है उन लोगों के साथ जो सामाजिक रूप से बहुत ही विकसित हैं, उस उन सेक्शन से भी इनका बैलेंस बनाने का इच्छा है। और उसी के अनुरूप जो हमारा केंद्र का सरकार है उसने ये भी फैसला किया है कि सर इनके अलावा 10% कोटा में जगह उन लोगों को भी मिलेगा जो ई डब्ल्यू एस हैं, यानी कि आर्थिक रूप से जो कमज़ोर वर्ग से हैं उनको भी 10% दिया गया है। तो इसमें हिंदी देखिए और इसका मीनिंग समझिए। उम्मीद है आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ रहा होगा। मतलब पूरा का पूरा editorial को 18 सेंटेंस था तो 18 हिस्सों में बांट के मैं आपको समझा रहा हूँ ताकि आपको बड़ा ही आराम से चीज़ें समझ में आए और ज़रा भी तकलीफ ना हो। देखिए दोस्तों, इसमें जो लिखा हुआ है कि यह जो है ये जो पूरा जो रिजल्ट है, आउटकम का मतलब होता है परिणाम, ये जो पूरा आउटकम है ये मद्रास हाई कोर्ट ने जो वर्डिक्ट दिया है, इसी वर्ड को हम लोग उठा रहे हैं। वर्डिक्ट का मतलब न्यायालय का फैसला होता है, कोर्ट का फैसला होता है। तो जो मद्रास हाई कोर्ट ने जो फैसला दिया है उसी का रिजल्ट है। और ये जो रिजल्ट आया है इसमें कुछ पॉलिटिकल पार्टीज हैं, उसकी भी कोशिश है, जिसमें द्रविड़ मुनेत्र कज़गम ये जो पार्टी है डीएमके, यही पार्टी है, यहाँ से विच से एडजेक्टिव क्लाउज है, जो कोर्ट गया था इस मांग के साथ कि ओबीसी को भी एससी एसटी के तरह ऑल इंडिया कोटा जो है उसमें रिजर्वेशन दीजिए। तो वर्डिक्ट का मतलब न्यायालय का फैसला। हिंदी भी मैं साथ साथ लिख रहा हूँ ताकि हर हिंदी भाषी बच्चों का इंटरेस्ट बराबर रूप से बना रहे, घबराएं बिल्कुल नहीं। देखिए इसमें बोला जा रहा है कि ऑल इंडिया कोटा की जो कैटेगरी है ये किसने क्रिएट किया था, ये सुप्रीम कोर्ट ने इसको कॉन्स्टिट्यूट किया था ताकि कुछ सीट्स को ना मुक्त रखा जाए। यानी कि जैसे किसी स्टेट में कोई मेडिकल कॉलेज है तो सिर्फ वहीं के बच्चों को नहीं बल्कि बाहर के राज्य के बच्चे भी करें, तो ये वहाँ से जो डोमिसाइल के रिक्वायरमेंट्स को मुक्त रख के कुछ राज्यों में एडमिशन्स के लिए इसका स्थापना किया था कि दूसरे राज्य के जो बच्चे भी हैं वो मेडिकल कॉलेज में दाखिला ले सकें। तो यहाँ पे जो मैंने रखा है वर्ड डोमिसाइल, डोमिसाइल का मतलब होता है स्थायी निवास, जहाँ के आप हैं। जैसे आप हरियाणा से हैं, झारखंड से हैं, राजस्थान से हैं, तो वो आपका डोमिसाइल है। देखिए दोस्तों, इस सेंटेंस में लिखा गया है कि 1986 में, ये डेट याद रखिएगा, कभी एग्जाम में ही पूछा जा सकता है कि ये ए आई क्यू कब कॉन्स्टिट्यूट किया गया था, तो 1986 में इनको कॉन्स्टिट्यूट किया गया था, जिसमें 15% under graduate medical and dental seats, medical मतलब एम बी बी एस हो गया, एम डी, एम एस ये सब, और dental, B D S, M D S, और 50% जो है पोस्ट ग्रेजुएट। जैसे आप देखते हैं ना नीट का एग्जाम होता है, इंटर पास बच्चे करते हैं, तो अंडर ग्रेजुएट मेडिकल का जो entrance exams होता है B D S, M D, M B B S ये सब के लिए, तो अंडर ग्रेजुएट इंटर पास के बाद होता है, उसे मैथ की ज़रूरत नहीं होती है। और उसके बाद जो पोस्ट ग्रेजुएट सीट्स के लिए भी एग्ज़ाम लिए जाते हैं, जो डॉक्टर लोग ही जब बी एड मतलब उनका ये अंडर ग्रेजुएट वाला प्रोग्राम ख़त्म हो जाता है उसके बाद वो लोग लेते हैं। तो ये दोनों के लिए स्टेट से लेके केंद्र सरकार को दिया गया कि आप यानी केंद्र के निकाय के द्वारा, पूल का मतलब निकाय होता है, केंद्र के निकाय से इतना 15 परसेंट अंडर ग्रेजुएट का और 50 परसेंट पोस्ट ग्रेजुएट का होगा। तो ये भी सवाल बन सकता है इसमें दो तीन सवाल कि 1986 में एआईक्यू का गठन हुआ था, जिसमें कहा गया था कि 15 परसेंट जो under graduate medical entrance test होता है अंडर ग्रेजुएट वाले बच्चों के लिए 15 परसेंट सीट दिया गया सेंटर को कि जो अंडर ग्रेजुएट बच्चे हैं वो entrance exams में बैठेंगे एआईक्यू के थ्रू, और 50 परसेंट जो पोस्ट ग्रेजुएट सीट्स हैं वो सेंटर को दिया गया और इसी निकाय से बच्चे इसमें एडमिट होंगे। तो यहाँ पे मैंने जो एक वर्ड उठाया है कॉम्प्राइज, कॉम्प्राइज का मतलब सम्मिलित करके बनाना होता है और हिंदी मीनिंग यहाँ देखिए। देखिए एक मुख्य बात याद रखिएगा कि जब एआईक्यू का गठन हुआ था तो उसमें पहले जो था ना इन द पास्ट कोई आरक्षण नहीं दिया जाता था, और एक बार तो सुप्रीम कोर्ट ने जो मद्रास हाई कोर्ट का ऑर्डर था जिसमें निर्देशित किया गया था सेंटर को कि एससी शेड्यूल कास्ट एससी के लिए और एसटी के लिए कोटा इसमें रखा जाए ऑल इंडिया कोटा के कैटेगरी में, तो सुप्रीम कोर्ट ने इसको रद्द कर दिया था। तो सेट असाइड का मतलब होता है रद्द करना, सेट असाइड का मतलब रद्द करना होता है। तो इसमें हमने जो वर्ड उठाया है दोस्तों सेट असाइड ही उठाया है, रद्द करना। एक बात और जानिए यहाँ पे कि 2007 में सुप्रीम कोर्ट जो मद्रास हाई कोर्ट के वर्डिक्ट को सेट असाइड कर दिया था, रद्द कर दिया था, उसने 2007 में 15 परसेंट एस सी को और 7.5 परसेंट परसेंट जो है एसटी को कोटा एआईक्यू में देने का मंजूरी दिया था। मीनवाइल का मतलब होता है उसी दौरान, उसी दौरान जो केंद्र की नीति थी जो ओबीसी के हितों का रिजर्वेशन में ख्याल रखती है, उसके अनुसार सरकार ने 27 परसेंट ओबीसी को कोटा दिया था। कहाँ पे दिया था? एआईक्यू में नहीं, ऑल इंडिया कोटा में नहीं, बल्कि जो सेंट्रल एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है, यानी जो केंद्र सरकार के द्वारा चलाए गए जैसे संस्थान हैं बहुत सारे, उसमें 27 परसेंट ओबीसी 2007 से ही उनको मिलना शुरू हो गया था। और इस बार जो है इसी एकेडमिक सेशन से 27 परसेंट ए आई क्यू में ऑल इंडिया कोटा में ओबीसी को दिया जाना तय हो गया है। तो इसमें मैंने जो वर्ड उठाया मीन वाइल, यानी कि उसी दौरान, इसको हम ऐसे भी कहते हैं इन द मीन टाइम।
इन द मीन टाइम का मतलब भी जो होता है दोस्तों यही होता है, इन द मीन टाइम उसी दौरान। ठीक है दोस्तों, तो अभी तक आपने समझा कि ओबीसी का 27% रिजर्वेशन 2007 से सेंट्रल इंस्टीट्यूट जो था, एजुकेशनल इंस्टीट्यूट, उसमें तो मिला था, लेकिन इसको ओबीसी रिजर्वेशन को इस कैटेगरी में यानी कि एआईक्यू में लागू करने का कोई इरादा नहीं था, कोई स्टेप नहीं लिया गया था। तो इसमें हमने इम्प्लीमेंट को ही रखा है। इम्प्लीमेंट का मतलब अमल में लाना, लागू करना होता है। देखिए इसमें लिखा गया है कि न्यायालय में मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया है, उसने बहस किया है ओबीसी के खिलाफ, ओबीसी का जो रिजर्वेशन है उसके खिलाफ, लेकिन जो केंद्र सरकार है उसने कहा है कि वह अवर्स, अवर्स का मतलब होता है अनिच्छुक, वह किसी भी तरीके से नहीं चाहता कि रिजर्वेशन ना मिले, और वो ये भी नहीं कह रहा है कि 50% जो सीमा है कि ज़्यादा से ज़्यादा रिजर्वेशन 50% तक मिलेगा और 50% से ऊपर हम भी नहीं करना चाहते, उसने इस बात को कोर्ट में कहा है। अवर्स का मतलब अनिच्छुक होता है दोस्तों। देखिए दोस्तों, इसमें तो स्पष्ट है, ओमिशन का मतलब चूक हो जाना, जो रिजर्वेशन नहीं मिला ओबीसी को ऑल इंडिया कोटा में, स्पष्ट रूप से ये भेदभावपूर्ण है। जब एससी को मिला, एसटी को मिला तो ओबीसी को ही मिलना चाहिए, ये स्टेटमेंट के अनुसार। तो इसमें मैंने ओमिशन वर्ड को उठाया है, चूक हो जाना, छूट जाना। मेडिकल इंस्टीट्यूशन जो सेंटर चलाता था उसमें तो था, उसमें रिजर्वेशन मिलता था। स्टेट में जो कोटा था सभी लोगों के लिए, एससी एसटी ओबीसी के लिए, तो ओबीसी के लिए भी था। इसमें यही बात कहा जा रहा है, बाकी सब में था, ऑल इंडिया कोटा में सिर्फ नहीं था। तो इसमें स्पेसिफिक खास तौर से विशिष्ट रूप से इसको मैंने रखा है। देखिए यहाँ पे मैंने पढ़ना है अंडरलाइन पार्ट को। इट वॉज इनकॉन्ग्रुअस। इनकॉन्ग्रुअस का मतलब होता है अतार्किक, बेमेल। यह बड़ा बेमेल बात है, अतार्किक है कि जो सीट्स स्टेट्स ने ही दिया है सेंटर को कि दोबारा आप रीडिस्ट्रीब्यूट कर दें एससी एसटी ओबीसी को, ताकि सारे देश के लोगों को एडमिशन लेने का एक अवसर मिले, इसको इस जुरिस्डिक्शन से, इस परिधि से, इस सीमा से बाहर रखा गया है। तो यहाँ पे हमने इनकॉन्ग्रुअस वर्ड्स को लिखा है जिसका मतलब बेमेल होता है। देखिए इसमें लिखा गया है कि ये जो केस है, जो मामला है, बहस का था कि ऑल इंडिया कोर्ट कोटा में जो सीट्स है मेडिकल के लिए वो एक्चुअली स्टेट्स का ही तो है। तो स्टेट्स जैसे कोटा सभी को देता है तो उसी तरीके से केंद्र में भी स्टेट्स के लोग अप्लाई कर सकते हैं ऑल इंडिया कोटा के अनुसार। उसमें एक को मिल रहा है, एक को नहीं मिल रहा है, ये गलत है। तो रिस्पेक्टिव वर्ड हमने यहाँ उठाया है संबंधित। देखिए, इसमें कहा है कि मद्रास हाई कोर्ट जो अग्रणी भूमिका निभाया है, जुलाई 2020 में उसने कहा था कि कोई लीगल इम्पेडिमेंट नहीं है। इम्पेडिमेंट का मतलब होता है ऑब्स्ट्रक्शन, बाधा। कानूनी रूप से कोई बाधा नहीं है कि ओबीसी को रिजर्वेशन नहीं दे ऑल इंडिया कोटा में। हालांकि पॉलिसी जो है अलग-अलग स्टेट में अलग-अलग है रिजर्वेशन देने का, इसलिए सेंटर पे छोड़ा जा रहा है कि वो फैसला करे कि उसका क्या मॉडलिटी होगा। मॉडलिटी का मतलब होता है तौर तरीका कोटा के लिए इस एकेडमिक ईयर से। इम्पेडिमेंट को मैंने यहाँ रखा है। अब तो पता ही है कि सेंटर ने डिसाइड कर लिया 27% ओबीसी के लिए और 10% इकोनॉमिक वीकर सेक्शन जो है उनके लिए। लेकिन कोर्ट ने कहा है कि भाई केंद्र जो है कॉन्टोमेसियस रहा है। तो दोस्तों आपको बहुत मज़ा आ रहा होगा और आपको अच्छा से समझ में आए, आसानी से समझ में आए, तकलीफ़ कम हो, इसके लिए पूरे editorial को मैंने जितने 18 सेंटेंस में editorial था तो 18 हिस्सों में बांटा है और तोड़ के आसानी से छोटे-छोटे चंक में पढ़ने के लिए आपको कह रहा हूं ताकि आपको समझ में अच्छा से आए। समझ में आएगा तभी आपका इंटरेस्ट बढ़ेगा। और कोई भी काम जब आप शुरुआत में करते हैं तो सारे काम जो नए होते हैं उसमें मुश्किल होती है, एक बार सीख जाने के बाद बहुत ही आनंद की अनुभूति होगी। तो रोज़ पढ़िए, बहुत मेहनत आपके साथ करेंगे, आपको सिखाएंगे अंग्रेजी लिखना पढ़ना सब। ऐसा ना हो कि जो वोकैब्स जो ग्रामर आप पढ़ते हैं वो धरा का धरा रह जाए। इसलिए आदत बनाइए कि रेगुलर वे में न्यूज़पेपर पढ़िए तो आपका ग्रामर जो आप जानते हैं उसका भी रोज़ एग्जामिन होता रहेगा, वोकेबलरी जो आप पढ़ते हैं वो भी रिकैप होता रहेगा और सब कुछ रिटेंशन में रहेगा आपके, और उसका फ़ायदा होगा जो नॉलेज आपके पास है। नहीं तो फिर वो माइंड के किसी और पार्ट में जाके ख़त्म हो जाएगा। तो अच्छे तरीके से आदत बनाइए दोस्तों, सीरियसली ये स्टडी करना है। मनोरंजन में जितना आनंद है उससे ज़्यादा आनंद आपको सीरियस स्टडी में आएगा। अगर आपको समझ में आने लगा तो ज़िंदगी भर ये आपको सुख और आराम देगा। तो दोस्तों बने रहिए, पूरा न्यूज़पेपर को पढ़ना मैं सिखाऊंगा, हेडलाइन से लेके editorial से लेके बिजनेस से लेके स्पोर्ट्स, सब कुछ पढ़ना सिखाएंगे। अपना ख्याल रखेंगे, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। जय हिंद, जय भारत।